हेलो बच्चों, क्या हालचाल? This is O.P GUPTA, your math mentor on this beautiful channel of yours Mathematica By O.P GUPTA. तो आज के इस वीडियो में हम लोग Centurion Assignment of most expected question for class twelfth mathematics का थर्ड लेक्चर आप लोगों के लिए लेने वाले हैं। मतलब लेक्चर वन और लेक्चर टू ऑलरेडी हम ले चुके हैं। अगर आप लोगों ने वो लेक्चर नहीं देखे हैं तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना, आपको डायरेक्ट लिंक मिल जाएंगे। ठीक है बच्चों, now without wasting much time चलिए स्टार्ट करते हैं लेक्चर थ्री के क्वेश्चंस का सॉल्यूशन। तो ये रहा बच्चों Centurion Assignment of most expected question for class twelfth mathematics. This assignment has been prepared by O.P GUPTA. Well, that's me. I am running my coaching classes at the O.P GUPTA Advanced Math Classes Think Academy, Najafgarh. You can refer your juniors to join my coaching classes. They can contact on the given WhatsApp number that you can see on the screen. Apart from that, anyone can watch free video lectures on this YouTube channel, जैसे आप इस लेक्चर को देख पा रहे हैं। चलिए जरा आगे बढ़ते हैं और ये सब बातें तो ऑलरेडी आप लोग जानते ही होंगे। मतलब क्या है मेरा कि Centurion Assignment के लेक्चर वन में हम लोगों ने क्वेश्चन वन से लेकर क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन तक के एमसीक्यूज डिस्कस किए थे। फिर लेक्चर टू में हमने क्वेश्चन सिक्सटीन से लेकर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव तक के एमसीक्यू डिस्कस किए थे और लेक्चर टू में ही असर्शन रीजन टाइप के क्वेश्चन डिस्कस हुए थे क्वेश्चन वन से लेकर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन तक। यानी अभी तक आप लोगों के साथ मैं टोटल 46 क्वेश्चन डिस्कस कर चुका हूं। ठीक है, अब आज के लेक्चर में क्या मिलने वाला है आपको अभी आपको पता चल जाएगा। लेकिन अगर आपने लेक्चर वन और लेक्चर टू अभी तक नहीं देखा है तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना, आपको डायरेक्ट लिंक मिल जाएंगे बच्चों। ठीक है ना। अब जैसा कि मैंने कहा कि आज की क्लास में हम क्या करेंगे, चलिए मैं आपको दिखाता हूं। आज के लेक्चर में हम लोग लेने वाले हैं केस स्टडी टाइप के क्वेश्चंस। तो हमारे फर्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला हुआ है बच्चों, read the following passage and answer the questions given below. तो यहां पर क्या लिखा हुआ है पढ़ लेते हैं। In a game Amrita wins rupees five for getting a number greater than four and loses rupees one otherwise when a fair die is thrown. She decided to throw a die thrice but to quit as and when she gets a number greater than four. यानी डाई को अमृता थ्री टाइम्स थ्रो करेगी, लेकिन जैसे ही वो गेम जीतेगी उसी समय वो गेम क्विट कर देगी। तो ये तो सिचुएशन आपके क्वेश्चन में गिवन है। अब यहाँ पर क्वेश्चंस क्या हैं, जैसा कि आप पढ़ पा रहे होंगे, फर्स्ट पार्ट में लिखा हुआ है let x be the amount Amrita wins in the game, write the values of x, explain your answer. ध्यान से सुनना क्योंकि यहाँ पर डाई को थ्रो करने की बात हो रही है, तो हमारे पास इस तरीके से आउटकम्स आ सकते हैं। अमृता गेम को विन कब करेगी, जब उसको इन दोनों में से कोई एक आउटकम मिलेगा। लेकिन जैसा कि क्वेश्चन में कंडीशन गिवन है कि या तो वो गेम जीतते ही गेम को क्विट कर देगी या फिर वो गेम को खेलते हुए डाई को सिर्फ थ्री टाइम्स तक थ्रो करेगी। अब यहाँ पर फर्स्ट पार्ट का सॉल्यूशन डिस्कस करते हुए मैं सबसे पहले यहाँ पर एज्यूम कर लेता हूं कि डब्ल्यू का मतलब है विन और एल का मतलब है लॉस इन द गेम. तो यहाँ पर जैसे ही अमृता ने फर्स्ट थ्रो किया तो हो सकता है कि वो गेम जीत गई, ठीक है ना। अब गेम जीत गई इसका मतलब उसे तो फाइव रुपीज मिल गए, तो फाइव रुपीज जो मिले ना वो तो वो अमाउंट है ना जो अमृता को मिला है ना, जैसा कि यहाँ पर आप फर्स्ट पार्ट में देख पा रहे होंगे, let x be the amount Amrita wins in the game. तो ये हमारी एक्स की पहली वैल्यू है, ठीक है बच्चों। अच्छा, अगर पहले ही थ्रो में अमृता गेम नहीं जीती, इसका मतलब पहले थ्रो में उसको लॉस हुआ, लेकिन अगला थ्रो करते ही वो गेम जीत गई। इसका मतलब ये हुआ जब लॉस होगा तो माइनस वन रुपीज हम लिखेंगे, क्योंकि यहां पर आप देखो ना क्या लिखा हुआ है, she loses rupees one otherwise, समझे। अब अगले थ्रो में ही वो जीत गई है, यानी प्लस फाइव करिए। अब इसे फर्दर सॉल्व करोगे तो एक्स की हमें अगली वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है बच्चों। अब अगर पहले थ्रो में उसे लॉस हुआ, सेकंड थ्रो में भी लॉस हुआ, लेकिन थर्ड थ्रो में वो जीत गई, तो इसका मतलब क्या हुआ, रुपीज माइनस वन, फिर माइनस वन, माइनस वन इसलिए क्योंकि लॉस हो रहा है, लेकिन थर्ड थ्रो में वो जीती है। आप इसे सॉल्व करोगे तो यहां पर आपको x की अगली वैल्यू मिल जाएगी, यानी इस तरीके से, ठीक है बच्चों। सिमिलरली अगर पहले थ्रो में भी लॉस हुआ, सेकंड थ्रो में भी लॉस हुआ और थर्ड थ्रो में भी लॉस हुआ, तो अब क्या होने वाला है, अब यहां पर minus one minus one minus one, यानी इफेक्टिवली ये बनेगा रुपीज माइनस थ्री। माइनस का मतलब सिर्फ ये है कि उसे अब लॉस हो रहा है, तो ये आपकी x की अगली वैल्यू आएगी, यानी final values of x will be क्या होगा, तो five four three and minus three. तो बस आपका आंसर आ गया है फर्स्ट पार्ट का, ठीक है। और मैंने एक्सप्लेन तो कर ही दिया है। अब चलते हैं जरा सेकंड पार्ट में, देखते हैं सेकंड पार्ट में क्या है बच्चों। तो सेकंड पार्ट में कह रहा है find the probability distribution of x, यानी अब हमें x का प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन भी निकालना है as mentioned in first part. फिर इसके बाद क्वेश्चन में बोला हुआ है also find the expected value of the amount she wins और लूजेज। अब सुनना ध्यान से, क्योंकि आपके गेम में अमृता तभी जीतेगी जब उसको ऐसा कोई नंबर मिलेगा, तो मैं यहां पर एज्यूम कर ले रहा हूं सेकंड पार्ट के लिए कि let E be the event that Amrita wins the game, that Amrita wins the game. अब अगर वो गेम को जीतेगी तो इसका सीधा सा मतलब ये हुआ कि या तो आउटकम में फाइव मिलेगा या फिर सिक्स मिलेगा, यहाँ टॉप में देखिए, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि पी ऑफ ई की वैल्यू आएगी टू बाई सिक्स, जिसे आप वन बाई थ्री भी लिख सकते हो। तो ये तो जीतने की प्रोबेबिलिटी हुई ना, तो यहाँ पर लॉस करने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, पी ऑफ ई डैश, यानी one minus P of E, that means ये बन जाएगा टू बाई थ्री, ठीक है बच्चों।
अब इसके बाद हम लिखेंगे प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन का टेबल। मैं डायरेक्टली लिखना शुरू कर रहा हूं, कैलकुलेशन वाला काम सेपरेटली करके क्या दिखाना। तो टेबल फॉर प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन, तो यहां पर क्या होगा, x की वैल्यू हम लेंगे और फिर p of x की वैल्यू भी हम लिखते जाएंगे, ठीक है ना। तो जब x की वैल्यू हम 5 ले रहे हैं, इसका मतलब ये वाला केस है, यानी वो गेम जीत चुकी है, यानी यहां पर आप लिखेंगे वन बाई थ्री, ठीक है ना। फिर जब x की वैल्यू आप 4 लेंगे, यानी ये सेकंड वाला केस है, इसमें पहले वो गेम को हारी है, यानी two by three into one by three, पहले हारी फिर जीती, यानी ये हो जाएगा टू बाई नाइन। फिर x की अगली वैल्यू यानी हम यहां पर पहुंचेंगे, x की अगली वैल्यू 3 है, यहां पर क्या होगा, two by three into two by three into one by three, इसको सॉल्व करो फोर अपॉन ट्वेंटी सेवन। फिर x की फाइनल वैल्यू यानी लास्ट वैल्यू जो कि माइनस थ्री आई थी, यहां पर आप चेक करिए, इस केस में तीनों बार उसे हार का सामना करना पड़ा है, यानी two by three into two by three into two by three, ये फाइनली आएगा एट अपॉन ट्वेंटी सेवन। ठीक है बच्चों, अब इसके बाद क्योंकि हमसे यहाँ पर एक्सपेक्टेड वैल्यू भी पूछी गई है उस अमाउंट के लिए जो कि अमृता विन करेगी या लॉस करेगी, तो चलो देखते हैं ये हम कैसे निकालेंगे। तो यहाँ पर हमें बेसिकली फाइंड करना पड़ेगा ई ऑफ एक्स यानी मीन, इसे मीन ही बोलते हैं बच्चों। तो ये कैसे निकलेगा, summation x into P of x. तो चलो शुरू हो जाओ, फाइव इंटू वन बाई थ्री यानी five by three plus four into two by nine यानी eight upon nine plus three into four by twenty seven यानी twelve upon twenty seven plus minus three into this करोगे तो minus twenty four upon twenty seven आएगा। अब इसे हमें कैलकुलेट करना है, चलो कर लेते हैं। यहाँ पर एलसीएम लोगे तो आपको ट्वेंटी सेवन मिलेगा, यहाँ पर ये हो जाएगा फोर्टी फाइव, ये बनेगा आपका ट्वेंटी फोर, चेक करके देखो, ठीक है ना, ये है ट्वेल्व और ये है माइनस ट्वेंटी फोर। तो यहाँ से फाइनली हमें क्या मिलेगा, ट्वेंटी फोर तो कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर forty five plus twelve that means ये बनेगा फिफ्टी सेवन। एक बार चेक करके देखिए, अपॉन में ट्वेंटी सेवन तो है ही। अब या तो अपना आंसर यहीं छोड़ दो या फिर नाइनटीन थ्री जा, टेबल तो आता होगा, नाइनटीन थ्री जा फिफ्टी सेवन और नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, समझे। तो इस तरीके से आप इसे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये आपका वो अमाउंट आ गया जो कि अमृता विन करेगी। मैंने विन क्यों बोला, क्योंकि ये वैल्यू पॉजिटिव आई है और ये रुपीज में ही आएगा, तो ये वो अमाउंट है जिसे अमृता विन करेगी इस गेम को खेलते हुए। ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से हमने फर्स्ट पार्ट में सबसे पहले x की वैल्यूज निकाली हैं जो कि यहाँ पर आपने देखी हैं, और फिर सेकंड पार्ट में हमने टेबल फॉर प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन भी बनाया।
यहाँ पर स्केल की हेल्प से आप प्रॉपरली टेबल बना सकते हो अगर आपका मन करे। और फिर उसके बाद हमने मीन भी निकाला है, यानी expected value of the amount that Amrita will win in this game. ठीक है, एक बात और बता रहा हूं, ध्यान से सुनना, जिसे यहां पर करोगे तो अच्छा ही रहेगा, आपको अपने आंसर की श्योरिटी रहेगी। यहां पर ये जो पी ऑफ एक्स की वैल्यूज आपको मिल रही हैं, इन सबको ऐड करके देखो। मतलब मैं ये कह रहा हूं कि summation of P of x निकाल के देखो, क्या ये वन आ रहा है या नहीं। चलो मैं चेक करके दिखाता हूं। यहां पर ये हो जाएगा नाइन अपॉन ट्वेंटी सेवन, फिर ये बनेगा आपका सिक्स अपॉन ट्वेंटी सेवन, ये फोर अपॉन ट्वेंटी सेवन और एट अपॉन ट्वेंटी सेवन तो डायरेक्टली हम ऐड कर लेंगे, यानी ट्वेल्व अपॉन ट्वेंटी सेवन। एक बार चेक करके देखना कि ये वन आ रहा है कि नहीं। आ तो रहा है, मैंने देख लिया है। अगर ये वन ना आए तो आपने कुछ गड़बड़ कर रखी है, ठीक है ना। तो ये काम अगर आप कर लोगे तो आपको अपने आंसर की श्योरिटी हो जाती है। करने की जरूरत तो यहाँ पर नहीं थी, ये तो मैंने फ्री में आपको बता दिया, ठीक है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, यानी सेकंड केस स्टडी वाला क्वेश्चन। इसमें क्या बोला हुआ है बच्चों, read the following passage and answer the questions given below. The temperature of a person named Kabir during an intestinal illness is given by the function. ये रहा आपका फंक्शन, यहाँ पर x के ऊपर आपको कंडीशन दिख रही होंगी, यानी इंटरवल है 0, 12, क्लोज इंटरवल है ये। इसके बाद बोला हुआ है कि k यहाँ पर कांस्टेंट है, where fx represents the temperature in degree Fahrenheit at x days. तो फर्स्ट पार्ट में हमसे क्या पूछा हुआ है, पढ़ के देखो जरा। Is the function fx differentiable in the interval 0, 12? Justify your answer. तो यहां पर हम कहेंगे कि हमारा जो फंक्शन fx है ना, because fx is a polynomial function, आप ध्यान से देखिए फंक्शन fx polynomial है, तो अगर ये पॉलिनोमियल है so therefore we can say कि function fx is differentiable everywhere in the given interval. fx is differentiable everywhere in the interval, interval है 0, 12, ओपन इंटरवल। तो ये तो आपके फर्स्ट पार्ट का आंसर हो गया, ठीक है। अब इसके बाद सेकंड पार्ट में क्या बोला हुआ है बच्चों, यहां पर कह रहा है कि if x equal to six is the critical point of the function f x, तो आपको ये बताना है कि कांस्टेंट k की वैल्यू क्या होगी। ध्यान से सुनिए, आपका जो क्रिटिकल पॉइंट दे रखा है ना, ये इस फंक्शन एफ एक्स के डेरिवेटिव में अगर हम पुट करेंगे तो क्या होगा, डेरिवेटिव की वैल्यू जीरो हो जाएगी। तो सबसे पहले यहां पर मैं फंक्शन एफ एक्स का डेरिवेटिव कर लेता हूं। तो एफ डैश एक्स क्या आएगा, माइनस जीरो पॉइंट थ्री तो पहले से ही है, एक्स स्क्वायर का हो जाएगा टू एक्स, के एक्स के लिए आपको सिर्फ के मिलेगा, 98.6 मतलब वो तो कांस्टेंट है, वो जीरो हो जाएगा। अब क्योंकि x equal to six is the critical point question में बोला हुआ है, तो डेरिवेटिव में x की जगह मैं सिक्स पुट करूंगा, तो यहां पर ये क्या बनने वाला है, ध्यान से देखिए, ये बनेगा minus zero point three into two x, यानी minus zero point six into x, और x की वैल्यू हमने अभी पुट की यानी सिक्स प्लस में के, ये पूरा जीरो होना चाहिए।
यहां से सिंप्लीफाई करोगे तो आपको k की वैल्यू क्या मिलेगी बच्चों, 3.6। एक बार आप चेक करके देखो, ठीक है ना। तो इस तरीके से आपने सेकंड पार्ट का भी सॉल्यूशन कर लिया है। अब थर्ड पार्ट में क्या बोला हुआ है, थर्ड पार्ट में आपसे इंटरवल पूछा हुआ है जिस इंटरवल में फंक्शन आपका स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होगा या स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग होगा। तो चलिए जरा काम शुरू करते हैं। जैसा कि आपको पता है कि आपका जो फंक्शन एफ एक्स है, आपका जो फंक्शन एफ एक्स है क्या था ये, minus zero point three x square plus क्या लिखा हुआ है, चलिए मैं आपको दिखाता हूं, प्लस के एक्स, और के की वैल्यू आई है three point six into x plus ninety eight point six. ये तो फंक्शन है जो कि इस इंटरवल में डिफाइंड है, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर अगर इसका हम डेरिवेटिव करें या फिर डेरिवेटिव स्किप भी कर सकते हो, क्योंकि डेरिवेटिव करके उसको जीरो के इक्वल रखोगे ताकि क्रिटिकल पॉइंट निकालो, और क्रिटिकल पॉइंट तो ऑलरेडी आपको पता ही है सेकंड पार्ट में, बट कोई नहीं, अगर मैं आपको करके दिखाऊं तो यहाँ पर डेरिवेटिव करोगे तो आपको मिलेगा minus zero point six x plus में थ्री पॉइंट सिक्स। अब यहाँ पर आप डेरिवेटिव को जीरो के इक्वल रखोगे ताकि आप क्रिटिकल पॉइंट निकाल पाओ, तो ये बनेगा minus zero point six x plus में three point six, now that is equal to zero. तो यहां से आपको x की वैल्यू सिक्स ही मिलेगी, जो कि आपके इंटरवल में भी है, जो इंटरवल यहां पर क्वेश्चन में मेंशन है, ये वाला इंटरवल, ठीक है ना। अब यहां पर हम नंबर लाइन बना लेते हैं जरा, ये रहा जीरो, ये रहा ट्वेल्व, यहां पर कहीं सिक्स बनेगा, ठीक है बच्चों। तो इस इंटरवल में से अगर मैं x की कोई रैंडम वैल्यू ले लूं, फॉर एग्जांपल सेवन ले लिया मैंने, सेवन को अपने डेरिवेटिव में पुट करके देखो तो minus zero point six into seven यानी माइनस का फोर पॉइंट टू प्लस में थ्री पॉइंट सिक्स, इसको सिंप्लीफाई करोगे तो आपको नेगेटिव मिलेगा, मतलब इस इंटरवल में डेरिवेटिव का साइन नेगेटिव आएगा। फिर इसके बाद इस वाले इंटरवल में से हम x की वैल्यू लेंगे, फॉर एग्जांपल मैंने फाइव ले लिया। अब अपने डेरिवेटिव में x की जगह फाइव पुट करोगे तो ये आपको मिलेगा माइनस का थ्री प्लस थ्री पॉइंट सिक्स पहले से ही है, इसको सिंप्लीफाई कर लो, यहां पर आपको डेरिवेटिव का साइन पॉजिटिव आता हुआ दिखेगा, ठीक है बच्चों। अब यहां पर जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि डेरिवेटिव इस इंटरवल में पॉजिटिव है और इस इंटरवल में नेगेटिव है, तो हम बोलेंगे because f dash x is greater than zero in the interval zero comma six, तो इसलिए इस इंटरवल में फंक्शन क्या होगा, इस इंटरवल में फंक्शन स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होगा, ठीक है। Function is strictly increasing in this interval zero comma six. इसी तरीके से हम कहेंगे कि आपका जो डेरिवेटिव है it is less than zero in the interval six comma twelve, therefore function f is strictly decreasing in the interval, function f is strictly decreasing in the interval six comma twelve, open interval. तो ये तो थर्ड पार्ट का सॉल्यूशन हो गया है। अब क्योंकि ये तो थर्ड पार्ट था ना बच्चों, तो इसका मतलब ये है कि इसमें एक अल्टरनेटिव भी होगा। इसमें क्या पूछा हुआ है इसको भी पढ़ लेते हैं।
Find the points of local maximum or local minimum if any in this interval. Also find the corresponding maximum or minimum value if possible. यहाँ पर ऐसा कुछ मेंशन नहीं है कि आपको फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट से करना है या सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट से करना है, तो जैसा मन करे वैसे कर लो। देखो हम लोगों ने ऑलरेडी फर्स्ट डेरिवेटिव तो निकाला ही था, कहाँ पर निकाला है यहाँ पर आप चेक कर पा रहे होंगे, ठीक है ना। मैं क्योंकि ये काम यहाँ पर कर चुका हूँ तो मैं दोबारा से नहीं करूँगा। आप फर्स्ट डेरिवेटिव को पकड़ो और इसका फिर से डिफरेंशिएशन करो ताकि आपको सेकंड डेरिवेटिव मिले। चलिए मैं ऊपर करके दिखा रहा हूँ, यहाँ पर स्पेस है, तो थर्ड पार्ट मतलब इसका हम अल्टरनेटिव ले रहे हैं। तो यहाँ पर हमने फर्स्ट डेरिवेटिव क्या निकाला था, it was minus zero point six x plus three point six. एक सेकेंड मैं देख लेता हूँ जरा, यही था या कुछ और था। Minus zero point six x plus three point six, ये बिल्कुल ठीक है, ठीक है ना। अब इसके बाद हम दोबारा से डेरिवेटिव करेंगे इसका, यानी डबल डेरिवेटिव। जैसे ही फिर से डिफरेंशिएशन करोगे तो आपको मिलेगा माइनस जीरो पॉइंट सिक्स, बस यही मिलेगा ना। ये तो नेगेटिव है, मतलब ये किसका केस बनेगा बच्चों, it is case of maxima. जब डबल डेरिवेटिव नेगेटिव होता है ना तो it is case of maxima, याद रखना, ठीक है। अब यहां पर हम क्रिटिकल पॉइंट निकालेंगे, इसके लिए फर्स्ट डेरिवेटिव को जीरो के इक्वल रखो। तो ये काम भी ऑलरेडी आप कर चुके हो, मैंने तो किया ही था ना। यहाँ पर देखो ध्यान से, ये वाला काम देखो, ये तो मैंने किया हुआ है, ठीक है। मतलब यहाँ से मुझे क्रिटिकल पॉइंट क्या मिलेगा, यहाँ से मुझे क्रिटिकल पॉइंट मिलेगा x equal to six. तो इस x की वैल्यू को हम लोग क्या कहेंगे, that it is the point of, it is the point of local maxima, ठीक है बच्चों। अब इसके बाद क्योंकि आपसे क्वेश्चन में ये भी बोला गया है कि आप लोकल मैक्सिमम वैल्यू भी निकालो, पढ़ के देखो ना यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, also find the corresponding maximum और मिनिमम वैल्यू if possible. तो चलो इसको भी कर लेते हैं, यहाँ साइड में कर लेता हूँ। हम क्या करेंगे, अपने फंक्शन एफ एक्स में x की जगह पर सिक्स डाल दो, यानी एफ ऑफ सिक्स की वैल्यू हम निकाल लेंगे। तो ये क्या बनेगा, minus zero point three into x square यानी सिक्स का स्क्वायर प्लस के, के की वैल्यू क्या आई थी याद है, के की वैल्यू आई थी थ्री पॉइंट सिक्स। चलिए मैं आपको दिखा के लाता हूँ, यहाँ पर देखो के की वैल्यू थ्री पॉइंट सिक्स, ये देख लो, ठीक है। तो हमने क्या किया, अब के की वैल्यू पुट कर दी है इनटू में एक्स, एक्स क्या है, सो it is six, plus में नाइन्टी एट पॉइंट सिक्स, यहाँ पर वैल्यू पुट कर रहा हूं मैं, ठीक है। अब जब इसको फर्दर आप सिंप्लीफाई करेंगे तो आपको एफ ऑफ सिक्स की वैल्यू क्या मिलेगी फाइनली, कैलकुलेट करके बताओ। मैं यहाँ पर डायरेक्ट लिखने वाला हूँ तो मैं लिख दूं डायरेक्टली, चलिए मैं डायरेक्टली लिख देता हूं क्योंकि आप इसे तो कर ही लेंगे। ये आपका आ जाएगा वन ओ नाइन पॉइंट फोर, और क्योंकि ये टेम्परेचर है तो ये डिग्री फारेनहाइट में आएगा। क्यों आएगा डिग्री फारेनहाइट में, यहाँ पर आप चेक करो, ठीक है बच्चों। तो इस तरीके से ये पूरा क्वेश्चन सॉल्व कर लिया है हम लोगों ने। अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, यानी क्वेश्चन नंबर थ्री।
इसमें क्या है बच्चों, यहाँ पर बोला हुआ है read the following passage and answer the questions given below. Pankaj went to a nearby market for shopping of some readymade garments, यानी भाई साहब कुछ कपड़े खरीदने गए हैं मार्केट में। The probability that Pankaj will buy a shirt is 0.2, यानी शर्ट परचेज करने की प्रोबेबिलिटी 0.2 है और ट्राउजर परचेज करने की प्रोबेबिलिटी 0.3 दे रखी है। पढ़ के देखो, the probability that he will buy a trouser is 0.3 and the probability that he will buy a shirt given that he buys a trouser is 0.4। अब आपसे यहाँ पर दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। अब मैं यहाँ पर इवेंट्स कैसे एज्यूम करूंगा, टॉप में देखिए इवेंट ई का मतलब मैं एज्यूम कर लूंगा कि पंकज बायज अ शर्ट, यानी ये भाई साहब मार्केट में जाके शर्ट परचेज करके लाएंगे। इस इवेंट को मैंने इवेंट ई से रिप्रेजेंट किया और इवेंट एफ का मतलब हम ले लेंगे that he buys a trouser, ठीक है ना, यानी ट्राउजर परचेज करके लाएगा, तो इस इवेंट को हमने इवेंट एफ मान लिया है। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन यहां पर बोला गया है पी ऑफ ई की वैल्यू 0.2 यानी शर्ट परचेज करने की प्रोबेबिलिटी, पी ऑफ एफ यानी ट्राउजर परचेज करने की प्रोबेबिलिटी है 0.3। फिर ये क्या दे रखा था, इसको ध्यान से पढ़ना, ये वाली जो कंडीशन है probability that he will buy a shirt, यानी शर्ट परचेज करने की probability given that he buys a trouser, यानी ये है कंडीशनल प्रोबेबिलिटी। ध्यान से देखो, इसकी वैल्यू दे रखी है 0.4, यहां पर चेक करो, ठीक है बच्चों। अब इसके बाद फर्स्ट पार्ट में क्या पूछा हुआ है, find the probability that Pankaj will buy both a shirt and a trouser. आपको पता होगा बच्चों, कंडीशनल प्रोबेबिलिटी की हेल्प से अगर हम इसे फाइंड करेंगे तो यहां पर फॉर्मूला क्या बनेगा, फॉर्मूला आपका इस तरीके से लिखा जाएगा। अब यहां से अगर आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें तो P of E intersection F क्या बनेगा, P of E over F into में पी ऑफ एफ, समझे। तो ये क्या देके जाएगा, ये तो है 0.4 और पी ऑफ एफ का मतलब है 0.3, यानी फाइनली आपका आंसर आ जाएगा 0.12, समझे। ई इंटरसेक्शन एफ का मतलब ये हुआ कि ई और एफ दोनों हो, मतलब शर्ट्स भी हो और ट्राउजर भी हो, ठीक है। अब जरा सेकंड पार्ट में पढ़ते हैं, इसमें क्या पूछा हुआ है हमसे। तो यहां पर कह रहा है find the probability that Pankaj will buy a trouser, यानी ट्राउजर बाय करे given that he buys a shirt, समझे। अब आपसे ये पूछा हुआ है, वंस अगेन हम यहां पर कंडीशनल प्रोबेबिलिटी का ही फॉर्मूला लगाएंगे, ठीक है बच्चों। डिनोमिनेटर में पी ऑफ ई यानी 0.2, न्यूमरेटर में P of F intersection E है।
Well, कितने बच्चों को पता है कि P of E intersection F कहो या P of F intersection E कहो, ये दोनों बातें सेम है। टॉप में देखो मैंने लेफ्ट साइड कॉर्नर में लिखा हुआ है, ठीक है ना। तो यहां पर अगर आप चाहो तो पहले ये दिखा दो कि ये तो P of E intersection F ही है, यानी ये बनेगा 0.12 अपॉन 0.2। कैलकुलेट करना, क्या ये 0.6 आएगा? आएगा तो यही। तो इस तरीके से हमने इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन कंप्लीट कर लिया है, दोनों पार्ट हमने सॉल्व कर लिए हैं, इवेंट्स हमने यहाँ टॉप में एज्यूम किया था, ठीक है बच्चों। अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ, जो कि बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। क्या बोला हुआ है पढ़ के देखो। Read the following passage and answer the questions given below. यहां पर डायग्राम को देखिए, काफी अच्छा डायग्राम है। ये सोल्जर इस प्लेन को हिट करने वाला है। यहां पर क्वेश्चन पढ़ के देखो, पता चल जाएगा। A fighter jet of enemy is flying along this parabolic path, जो कि डायग्राम में भी हमें दिया हुआ है। A soldier is assigned duty to shoot down the fighter jet. First part में क्या बोला हुआ है पढ़ के देखते हैं। Assume that the soldier has located himself safely at a point three comma seven. मान लेते हैं कि सोल्जर इस पॉइंट पर है। इस पॉइंट को अगर मैं पॉइंट ए एज्यूम कर लूं तो इसके कोऑर्डिनेट आपको गिवन है three comma seven. If he decides to shoot down the fighter jet when it is nearest to him, then obtain a function fx which determines the distance between the soldier and the fighter jet. यानी जब ये सोल्जर इसको हिट करेगा ना फाइटर जेट को, तो वो तभी हिट करेगा जब फाइटर जेट इस सोल्जर के नियरेस्ट हो। मान लेते हैं कि यहां पर जब फाइटर जेट है तो इस सोल्जर के बिल्कुल नियरेस्ट होगा, और अगर ये पॉइंट P है तो बेसिकली हमें इस डिस्टेंस को ऑब्टेन करना है in terms of a function of variable x, क्योंकि हमसे fx पूछा गया है। ठीक है बच्चों, यहां पर पॉइंट P को ध्यान से देखना। अगर इसके कोऑर्डिनेट हम x, y की फॉर्म में लिखेंगे ना, तो y की वैल्यू ऑलरेडी आपके क्वेश्चन में है, क्योंकि ये रहा आपका फंक्शन। ये पॉइंट P इसी पैराबोलिक पाथ के ऊपर होगा, क्योंकि ये फाइटर जेट इसी पैराबोलिक पाथ पे मूव कर रहा है। तो यहां से y की वैल्यू हम डायरेक्टली लिख पाएंगे, that is x square plus seven. तो इस तरीके से पॉइंट P आपके पास आ गया, पॉइंट A तो आपके पास है ही। कहने का मतलब अगर फर्स्ट पार्ट में तुम डिस्टेंस AP निकालने लगोगे ना, तो ये कैसे आएगा? डिस्टेंस फॉर्मूला क्लास टेंथ वाला। क्या होगा बच्चों? x two minus x one का होल स्क्वायर, चेक करके देखो, ठीक है ना, plus y two minus y one का होल स्क्वायर, यानी x square plus seven minus seven का होल स्क्वायर करोगे तो आपको इफेक्टिवली क्या मिलेगा? आपको इफेक्टिवली ये मिलेगा। यहां से हम लोग इसे फंक्शन एफ एक्स मान लेंगे, ये बनेगा under root of x to the power four और यहां पर x minus three का होल स्क्वायर। अब अगर आपका मन करे तो x minus three के होल स्क्वायर को आप सिंप्लीफाई करके भी लिख सकते हो, वरना यहीं छोड़ दो, कोई बात नहीं, ठीक है। अब इसके बाद सेकंड पार्ट में देखते हैं, सेकंड पार्ट में क्या बोला हुआ है।
सेकेंड पार्ट में कह रहा है कि let u equals f of x का होल स्क्वायर, यानी यहां पर सबसे पहले तो u की वैल्यू निकालो, इसके लिए मुझे एफ एक्स का होल स्क्वायर लेना पड़ेगा, मतलब आपको मिलेगा x की power four plus x minus three का स्क्वायर। इस तरीके से फंक्शन u मिलेगा। फिर आपसे du upon D x पूछा गया है, मतलब यहां पर x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन करना है। तो जैसे ही हम डेरिवेटिव शुरू करेंगे ये बनेगा फोर एक्स क्यूब, ठीक है, यहां पर ये हो जाएगा two times x minus three, check करके देखो, ठीक है बच्चों। तो सेकंड पार्ट का भी आंसर आपके पास आ चुका है, करेक्ट सॉल्यूशन आपने देख लिया होगा, ठीक है। अब जरा थर्ड पार्ट में देखते हैं इसमें क्या बोला हुआ है। When the soldier shoots the fighter jet, then find the least distance between him and the fighter jet at that instant, और आपको डिफरेंशिएशन का यूज करना है। तो यहां पर किस तरीके से होगा बच्चों, यहां पर ध्यान से देखना, सेकंड पार्ट में हमने फर्स्ट डेरिवेटिव ऑलरेडी निकाला हुआ है, यहां पर मैं डायरेक्टली डबल डेरिवेटिव निकालने वाला हूं फंक्शन u का। तो डबल डेरिवेटिव जब निकालेंगे तो ये बनेगा आपका थ्री एक्स स्क्वायर, पहले से ही फोर है, यानी ये फाइनली हो जाएगा ट्वेल्व एक्स स्क्वायर प्लस में टू, क्योंकि x minus three का जब आप डेरिवेटिव लेंगे तो वन दे के जाएगा। इस तरीके से आपका डेरिवेटिव आ गया है। अब यहां पर मैं क्रिटिकल पॉइंट निकालूंगा, यानी फर्स्ट डेरिवेटिव को जीरो के इक्वल रखेंगे, तो यहां पर क्या है four x cube plus two x minus में सिक्स इक्वल टू जीरो। यहां पर टू से आप डिवाइड करो बोथ साइड, तो आपको मिलेगा two x cube plus x minus three equal to zero. समझे कि नहीं? यहां पर अगर आप फैक्टर बनाएंगे तो एक फैक्टर x minus one आएगा, दूसरा फैक्टर क्या आएगा, चलिए मैं पता कर लेता हूं, डिवाइड करना पड़ेगा यहां पर, यानी x minus one से आप डिवाइड करेंगे two x cube plus x minus three को, तो यहां पर आपको मिलेगा टू एक्स स्क्वायर, यानी ये बनेगा two x cube minus two x square. अब इसके बाद यहां पर साइन चेंज करो, ये बनेगा two x square plus x minus three. अब ये जाएगा टू एक्स पे, यानी ये मिलेगा two x square minus two x. अब इसके बाद हम क्या करेंगे बच्चों, अगेन साइन चेंज, यानी ये हो जाएगा थ्री एक्स माइनस थ्री। अब ये थ्री पे जाएगा तो ये बनेगा थ्री एक्स माइनस थ्री, मतलब ये पूरा डिवाइड हो गया। कहने का मतलब दूसरा फैक्टर यहाँ पर इस तरीके से मिलेगा। इस फैक्टर को अगर आप चेक करेंगे तो इससे आपको रियल रूट्स नहीं मिलने वाले। कहने का मतलब x minus one वाला जो फैक्टर है सिर्फ वही जीरो हो सकता है for any real values of x, समझे? तो मैं यहां पर क्या करने वाला हूं, इसे जीरो रख देंगे ताकि हमें x की वैल्यू वन मिले। मैंने क्या कहा, मैंने ये कहा कि ये वाला जो है ना फैक्टर, ये कभी जीरो नहीं होगा for all x belonging to real values. अब ऐसा मैंने क्यों कहा है, इसका मुझे जवाब देना कमेंट करके, ठीक है बच्चों। फिलहाल x की वैल्यू वन आ चुकी है, x की वैल्यू को हम पकड़ेंगे और डबल डेरिवेटिव में पुट करके देखेंगे कि डबल डेरिवेटिव का साइन क्या आ रहा है।
ये रहा डबल डेरिवेटिव, इसमें आप x की जगह वन पुट करो, ये मिलेगा twelve into one square plus में टू यानी फोर्टीन, विच इज पॉजिटिव। अगर डबल डेरिवेटिव पॉजिटिव है तो ये केस ऑफ मैक्सिमा है कि मिनिमा। अब क्योंकि डबल डेरिवेटिव पॉजिटिव है so it is case of minima. ठीक है बच्चों, डबल डेरिवेटिव किसका पॉजिटिव आया था बच्चों, तो u का। U क्या था, F ऑफ x का होल स्क्वायर। यहां सेकंड पार्ट में देखिए, तो इसका मतलब हम कह सकते हैं कि u equals f of x का होल स्क्वायर, ये पूरा जो फंक्शन है ना, ये क्या होने वाला है, this is going to be minimum at x equal to one. इसका फर्दर मतलब ये हुआ कि फंक्शन f ऑफ x भी मिनिमम होगा at x equal to one. अब अगर आपको याद हो फर्स्ट पार्ट में f ऑफ x का मतलब क्या था, f of x was representing the distance of the soldier from the fighter jet when the distance between the fighter jet and soldier will be minimum. ठीक है, तो यहां पर क्योंकि थर्ड पार्ट में आपसे लीस्ट डिस्टेंस भी पूछा गया है ना, तो आप एक काम करिए, फंक्शन f ऑफ x में x की जगह वन पुट कर दो। यहां पर f ऑफ x को देख लो, अपने आंखों में बसा लो। तो हम आते हैं यहां पर f ऑफ वन निकालेंगे, that will be under root of x to the power four यानी वन की power four plus x minus three यानी वन माइनस थ्री का होल स्क्वायर। अब इसका कैलकुलेशन करोगे तो वन प्लस माइनस टू का होल स्क्वायर यानी ये तो आपको फोर देके जाएगा, दैट मीन्स फाइनली आपको मिलेगा रूट फाइव, क्योंकि डिस्टेंस है तो आंसर को यूनिट्स में डिक्लेयर कर सकते हो। ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से थर्ड पार्ट का हमने सॉल्यूशन कंप्लीट कर लिया है। अब क्योंकि यहाँ पर एक अल्टरनेटिव भी है जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, तो चलो इसे भी पढ़ लेते हैं। इसमें क्या बोला हुआ है बच्चों, यहाँ पर कह रहा है what will be the position यानी coordinates of the fighter jet on the parabolic path when the soldier shoots it down. हमारा ये सोल्जर फाइटर जेट को शूट कब करने वाला है, जब सोल्जर और फाइटर जेट के बीच में डिस्टेंस मिनिमम होगा। ये सारा केस यहां पर मैंने डिस्कस किया था, मैं दोबारा डिस्कस तो नहीं करूंगा क्योंकि फर्स्ट डेरिवेटिव सेकंड डेरिवेटिव फिर से कौन लेने जाएगा, वो तो आप कर सकते हो अगर आप इस केस स्टडी के थर्ड पार्ट के अल्टरनेटिव को चूज करोगे सॉल्व करने के लिए। तो फिलहाल हमें पता है कि at x equal to one f of x will be minimum, ये तो हमको पता है, ऑलरेडी हमने देख लिया है, ऊपर चेक कर लो ना, ये तो हमको पता है ऑलरेडी यहां पर मैंने डिस्कस कर लिया। अब क्योंकि x की वैल्यू तो आपको मिल गई है तो हमें y निकालना पड़ेगा। Y was equal to x square plus seven, इसमें x की वैल्यू वन पुट करो तो यहां से आपको मिल जाएगा एट। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि x की वैल्यू ये रही, y की वैल्यू ये रही, तो यहां से रिक्वायर्ड पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स क्या बनेंगे, तो ये बन जाएगा वन कोमा एट। हमने पॉइंट को p माना था, अगर आपको ध्यान हो तो बढ़िया, वरना डायग्राम में देख लो, ठीक है ना। और फंक्शन भी देख सकते हो y equal to x square plus seven, ठीक है बच्चों। तो इस तरीके से हमने ये पूरा क्वेश्चन आप लोगों के लिए सॉल्व कर दिया है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, यानी क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर फाइव, इसमें क्या बोला हुआ है, read the following passage and answer the questions given below. The Indian Coast Guard while patrolling saw a suspicious boat with some men. They were not looking like fishermen. The soldiers were closely observing the movement of the boat for an opportunity to seize the boat. One of the officer observed that the boat is moving along a plane surface. At an instant, the coordinates of the position of Coast Guard helicopter and boat are given by point A and point B respectively. आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं, जैसा कि यहां पर आप देख पा रहे होंगे। फर्स्ट पार्ट में क्या पूछा हुआ है पढ़ लेते हैं। Write the direction ratios of the line A B. हमारे पास पॉइंट ए ये रहा, पॉइंट बी ये रहा, तो डायरेक्शन रेशोज आपसे पूछा गया है, the DRs of line A B. Formula क्या होगा बच्चों? फॉर्मूला हम लगाएंगे x two minus x one comma y two minus y one comma z two minus z one, यानी इसको सॉल्व करो, ये बनेगा माइनस वन, ये वन और ये माइनस थ्री। तो बस ये आपका आंसर आ गया फर्स्ट पार्ट का, ठीक है। वैसे बच्चों एक बात का जवाब दो, क्या यहाँ पर direction ratios of line A B को हम इस तरीके से भी निकाल सकते हैं? ध्यान से देखो, two minus one, three minus four, five minus two, यानी क्या हम डायरेक्शन रेशोज को इस तरीके से भी डिक्लेयर कर सकते हैं? यस या नो मुझे कमेंट करके बताना, ठीक है। चलते हैं आगे, यानी सेकंड पार्ट में क्या पूछा हुआ है इसको भी देख लेते हैं। Write the equation of line A B. किसी भी लाइन का इक्वेशन लिखने के लिए हमें उस लाइन के ऊपर एक पॉइंट चाहिए। लाइन ए बी के लिए आपको दो दो पॉइंट मिले हुए हैं बच्चों, तो यहां पर हम किसी भी एक पॉइंट को यहां न्यूमरेटर में लिख देंगे, यानी x minus two, y minus three और z minus five. अब डिनोमिनेटर में लाइन के डायरेक्शन रेशोज हम लिख लेंगे, यानी minus one, one, minus three. तो ये रहा सेकंड पार्ट का आंसर, ठीक है बच्चों। अब जरा थर्ड पार्ट में देखते हैं इसमें क्या पूछा हुआ है। थर्ड पार्ट में आपसे कह रहा है write the direction cosines of the line A B. क्योंकि डायरेक्शन रेशोज हम लोगों ने ऑलरेडी निकाल लिया है। The DRs of line A B क्या था बच्चों? Minus one comma one comma minus three. वैसे बच्चों डायरेक्शन रेशोज की हेल्प से डायरेक्शन कोसाइंस कैसे निकालते हैं, फॉर्मूला याद है? अगर याद नहीं है तो कोई बात नहीं, स्क्रीन पर देखो ध्यान से, ठीक है ना। यानी इसे ए बोलो, इसे बी और इसे सी। तो बस यहां से आपका डायरेक्शन कोसाइन हम किस तरीके से लिखेंगे ध्यान से देखना।
The DCs of the line A B. तो हम क्या करने वाले हैं, plus minus a upon under root of a square यानी वन प्लस बी स्क्वायर यानी वन प्लस सी स्क्वायर यानी नाइन। फिर इसके बाद प्लस माइनस बी यानी one upon under root of same quantity जो यहां पर लिखा हुआ है, तो इसको डायरेक्टली अब रूट इलेवन ही कर दो ना। फिर इसके बाद plus minus minus three upon under root of eleven. अब यहां से अगर इसे फर्दर सिंप्लीफाई करोगे तो आपको ये इस तरीके से देके जाएगा। ध्यान से देख लो बच्चों, ठीक है ना, इस तरीके से आपको मिल जाएगा direction cosines of this line. ये रहा आपका answer for the third part of this question. अब क्योंकि ये तो थर्ड पार्ट था ना, तो इसमें एक अल्टरनेटिव भी होगा जो कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। चलिए इसका भी सॉल्यूशन कर लेते हैं बच्चों। इसमें क्या बोला हुआ है, check if the line A B is perpendicular to this line. आपको जस्टिफाई भी करना है। ये जो गिवन लाइन है ना, जो लाइन आपको गिवन है फॉर द गिवन लाइन, इसके डायरेक्शन रेशियोज क्या होंगे लिख लो जरा। The D Rs are given by one comma one comma zero. ठीक है बच्चों, apart from that for the line A B हम लोग ऑलरेडी इसके डायरेक्शन रेशियोज लिख चुके हैं। क्या लिखा था हमने फर्स्ट पार्ट में, चेक करो ना, क्या था, minus one comma one comma minus three. अब अगर कोई से भी दो लाइन परपेंडिकुलर हैं या नहीं ये हमें पता करना है, तो इस कंडीशन को हमें वेरीफाई करना पड़ेगा कि A one A two plus B one B two plus C one C two zero है या नहीं। चलो इसको चेक करके देखते हैं। ठीक है बच्चों, तो यहां पर आप इसे A one B one C one मानो, इसे A two B two C two मानो। तो यहां पर अगर आप ध्यान से देखें तो one into minus one plus one into one plus zero into minus three, इसे सिंप्लीफाई करना बच्चों, minus one plus one plus zero, यानी ये तो जीरो ही आ रहा है ना। इसका मतलब ये हुआ कि जो लाइन क्वेश्चन में गिवन था थर्ड पार्ट के अल्टरनेटिव में, it will be perpendicular to the line A B. तो इस तरीके से हम लोगों ने कंक्लूजन ले लिया थर्ड पार्ट में कि गिवन लाइन और लाइन ए बी परपेंडिकुलर हैं। यही तो चेक करने के लिए बोला था और जस्टिफिकेशन तो हमने दे ही दिया है। तो बस बच्चों, इस तरीके से हम लोगों ने centurion assignment for most expected question of class twelfth mathematics के लेक्चर वन, लेक्चर टू और लेक्चर थ्री कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आपको ये असाइनमेंट PDF की फॉर्म में चाहिए तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना, आपको PDF का डाउनलोड लिंक मिल जाएगा। ठीक है बच्चों, चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। But before I wind up the session for today, don't forget to hit the like button and share this video with all of your classmates. Also इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर लेना ताकि हर इंपॉर्टेंट वीडियो की अपडेट आप लोगों को टाइम टू टाइम मिलती रहे। ठीक है बच्चों, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। Till then be good, take care, all the best, bye bye.